क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय?
K se
आज का हमारा टॉपिक है किसान और काश्तकार। इसमें अंतर क्या है? किसान वो हैं जो अपनी ज़मीन पर खेती करते हैं और काश्तकार वो है जिसके पास ज़मीन नहीं है, वो दूसरे किसी की ज़मीन पे मजदूरी करता है। हम तीन देश के बारे में पढ़ेंगे आज। एक तो है England, फिर America और भारत। सोलहवीं सदी में England कुछ ऐसे दिखता था, खुले खुले खेत, थोड़े थोड़े जंगल और कुछ कॉमन ग्राउंड जहाँ पे लोग अपने गाय बकरी चरा सकते थे। जब सत्रहवीं सदी आई तब बड़े अमीर किसानों ने क्या किया, उन्होंने अपने खेतों के चारों तरफ बाड़ लगा दिए और उसमें भेड़ पालने लगे। क्यों? क्योंकि उस वक्त यूरोप में ऊन की बड़ी डिमांड हो रही थी, तो वो मार्केट के हिसाब से वो चलने लगे। अब भेड़ के लिए काश्तकार का क्या ज़रूरत, काश्तकार के तो कामकाज ही ख़त्म हो गए। बहुत सारे काश्तकार ऐसे ही घूमते रहे, कुछ काश्तकार सेना में जाके भर्ती हो गए। आगे बढ़ते हैं हम। अठारहवीं सदी में फ्रांस के नेपोलियन के साथ England का युद्ध छिड़ गया और युद्ध छिड़ते ही अनाज का प्राइस बहुत बढ़ गया, अनाज की डिमांड बहुत हो गई। इसके दो कारण थे, एक तो सेना के लिए अनाज ज़रूरत थी और दूसरा था यूरोप से जो अनाज आता था England में वो रुक गई युद्ध के कारण। तो इस डिमांड के होने से अमीर किसानों ने भेड़ों को हटा दिया खेतों से और वहाँ वो अनाज उगाने लगे। कुछ काश्तकार तो फिर से काम मिल गया वहाँ पे। इस वक्त England में औद्योगिक क्रांति हो रही थी और उसके तहत बहुत सारे मशीनें बन रही थी। एक ऐसा मशीन बना जिसको थ्रेशिंग मशीन कहते थे। वो अकेला मशीन दस आदमियों का काम करता था। फसल को काटना, झाड़ना, साफ करना, लगाना, सब कुछ वो मशीन करता था। जब जब किसानों ने इस मशीन को देखा वो तो बड़े खुश हो गए। उन्होंने काश्तकार को निकाल दिया और मशीन लगा ली, तो कम लोगों से वो ज़्यादा ज़्यादा काम निकालने लगे। मशीन ही आधा काम कर देती थी उनका। और ऐसे चलते चलते युद्ध तो कभी ख़त्म होना ही था। युद्ध के ख़त्म होते ही जो लोग सेना में गए थे वो भी वापस आ गए, तो बेकार काश्तकार, सेना के लोग भी बेकार होके आ गए। युद्ध ख़त्म होते ही अनाज के प्राइसेस कम होने लगे। क्यों? क्योंकि यूरोप से अनाज फिर से आने लगा और जो काश्तकार थे, सेना के लोग थे, वो सारे सड़कों पे आ गए। वो कहने लगे कि हम क्या काम करें, और वो इतना नाराज़ थे। 1830 में England में बड़ा भारी एक आंदोलन हुआ जिसका नाम था Captain Swing आंदोलन। क्यों? ये जो बेरोज़गार लोग थे, जो सड़कों पे आए हुए थे, रोज़गार मांग रहे थे, इन्होंने सोचा ये थ्रेशिंग मशीन के लिए ही हमारा आज ये हाल है। तो रात के अंधेरे में वो फार्म्स में चले जाते थे और वहाँ थ्रेशिंग मशीन में आग लगा देते थे। कभी-कभी तो अमीर किसान के घर पे भी आग लगा दिया, अनाज के गोदाम पे भी आग लगा दिया। और वो जब वहाँ से चलते थे एक चिट्ठी छोड़ के जाते थे जिस पे Captain Swing नाम का एक काल्पनिक चरित्र के नाम से वो चिट्ठी देते थे कि थ्रेशिंग मशीन हटाओ नहीं तो ऐसा ही होने वाला है तुम्हारा।
तो जो England की सरकार थी उसने बड़ी सख्ती से इस पे निपटा, बड़ी सख्ती से उन्होंने आंदोलनकारी के साथ बर्ताव किया और उनसे कहा कामकाज चाहिए, शहरों में चले जाओ, फैक्ट्रीज लगी है, वहाँ जाके काम करो। तो ऐसे धीरे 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 जो काश्तकारों का एक जीवन शैली था वो पूरी तरह बदल गया। तो ये रही England की कहानी। अब बात करते हैं America की। 1780 में America का मानचित्र कुछ ऐसा था। ये जो तटवर्ती इलाके देख रहे हो ना बच्चों, श्वेतांग जो आए थे यूरोप से America में बसने के लिए, वो यहाँ रहते थे और यहाँ कृषि करते थे। और America के जो मूल निवासी थे, जिनको रेड इंडियन कहा जाता है, वो अपलेशियन पठार में रहते थे। 18वीं और 19वीं सदी में America की जनता खूब बढ़ी, खूब खूब तेज़ी से बढ़ने लगी और उसके साथ साथ खाद्यान्न की ज़रूरत भी बढ़ने लगी। तो ये जो तटवर्ती इलाकों से लोग आगे पश्चिम की तरफ बढ़ने लगे और वहाँ पेड़ जंगल सब काट कूट कर वहाँ अच्छी तरह वो खेती करने लगे। कुछ आंकड़े हम देखते हैं। 1910 में America में 40 मिलियन एकड़ में गेहूं की खेती होती थी और 1919 में सिर्फ 9 साल में 75 मिलियन एकड़ ज़मीन पर गेहूं की खेती हो रही थी। तो आप खुद ही समझो कितना डिमांड बढ़ा। डिमांड के साथ साथ कीमतें भी बढ़ रही थी। और उस वक्त यूरोप का युद्ध शुरू हो गया, तो यूरोप से भी बड़ी डिमांड आने लगी कि हमें भी अनाज चाहिए। तो America के जो किसान थे, इन्होंने सब कुछ छोड़ के खूब जम के गेहूं बोया और वो ज़मीन को ना रेस्ट करने नहीं देते थे। एक सीज़न ख़त्म होते ही दूसरे सीज़न का लगा देते थे, क्योंकि बड़ा डिमांड चल रहा था और इससे वो खूब पैसा भी बना रहे थे। और इस एरिया, जो एरिया जिसको हम रोटी का डब्बा बोलते थे, रोटी का बास्केट कहा जाता था, America का Breadbasket, इसकी ज़मीन धीरे धीरे ऐसी ख़राब हो गई कि इस पर फिर कुछ और उगाना मुश्किल हो गया। इधर युद्ध भी ख़त्म हो गया, अब कृषि अवसाद शुरू हो गया, लोगों के पास काम नहीं है और इतनी सारी ज़मीन वो भी ख़राब हो गई है। और वहाँ जो धूल के बवंडर उठते थे, इस तस्वीर को देखो, इससे आपको कुछ अंदाज़ा होगा। और इसमें जो लोग रह रहे होंगे उनकी सेहत का क्या हाल हो रहा होगा। ऐसी हाल था कि इसको ठीक करने में America को पूरे 100 साल लगे इस ज़मीन को ठीक करने। तो आगे बढ़ते हैं और अब हम हमारे भारत की बात करते हैं। पर भारत के बारे में समझने के लिए हमें सबसे पहले England और चीन के बारे में एक तथ्य जानना होगा। 18वीं सदी में England के लोगों को चाय की बड़ी लत लग गई थी। सुबह चाय, शाम को चाय चाहिए ही चाहिए। और ये चाय की पत्ती कहाँ से आती थी? चीन से। अब चीन के जो सम्राट थे उन्होंने कहा था कि मैं चाय बेचूंगा पर मुझे दौलत चाहिए, रुपए चाहिए, आपके सिल्वर के कॉइन्स चाहिए मुझे। और England के व्यापारियों का मानना था कि हम आपसे चाय ले रहे हैं, आप हमसे कोई सामान ले लो। चीन वालों ने कहा नहीं, हमें सिर्फ चांदी चाहिए। अब England के व्यापारी सोच रहे थे कि समस्या का कैसे वो हल करें।
तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम देखें कि चीन में लोगों को किस चीज़ की ज़रूरत है जो उन्हें मिलती नहीं है। अब चीन में कुछ लोगों को ना अफीम की आदत थी, अफीम की सेवा करके वो नशे में रह, रहना चाहते थे, तो इसलिए चीन के सम्राट ने अफीम के कारोबार पर पूरी रोक लगा रखी थी। चोरे छिपे England व्यापारियों ने काला बाजारियों को अफीम देना शुरू कर दिया और अफीम के बदले में वो चांदी लेते थे। जो चाय खरीदने में जो चांदी देते थे, अफीम लेकर वही चांदी वो वापस ले रहे थे। और धीरे धीरे अब चीन में जितने चाय की दुकानें थी ना, वो सब थोड़ी थोड़ी अफीम रखने लगे। और ऐसा एक माहौल आया कि हर चाय की दुकान में अफीम बिक रही है और लोग खूब अफीम की सेवा कर रहे हैं। तो इस तरीके से England ने अपना चांदी तो वसूल कर लिया, पर ये अफीम कहाँ से आए? 1757 में पलाशी का युद्ध हुआ था, जिसमें भारतीयों का हार हुआ, नवाब सिराजुद्दौला का हार हुआ और उससे अंग्रेज को भारत की काफ़ी ज़मीन पर अपना उपनिवेश उन्होंने जमा लिया और वहाँ के किसानों को उन्होंने गेहूँ, चावल वगैरह वगैरह उगाने से मना कर दिया। वहाँ केवल अफीम की खेती होती थी और ये अफीम जो वहाँ उगता था, इस अफीम को वहाँ से ले जाते थे बड़े-बड़े शहरों में, जहाँ इनके अफीम के कारखाने लगे हुए थे। ये तस्वीर देखो बच्चों, ये पटना का एक कारखाना है। देख रहे हो अफीम के पार्सल बना बना के कैसे इन्होंने रखा है। अफीम के व्यापार को समझने के लिए हमें कुछ आंकड़े देखने पड़ेंगे। ये देखो बच्चों, 1767 में इंडिया से 500 पेटी अफीम चाइना जाते थे और 1870 में पता है कितने जाते थे? 50,000 पेटियां। इस शताब्दी में तो अंग्रेजों ने अफीम के व्यापार पर अपना पूरा कब्जा कर लिया था। इस वक्त मध्य प्रदेश और राजस्थान के कुछ रियायतें थी, उन्होंने सोचा हम क्यों पीछे रह जाएं, वो भी अपनी अफीम उगाने लगे। खे-, किसानों को खेत में से गेहूं उगाना बंद कर दिया, चावल उगाना बंद कर दिया और अफीम उगाने लगे। और अंग्रेजों ने जब देखा इन्होंने तो अपना अलग व्यवसाय शुरू कर दिया, ये भी चाइना के पास जा रहे हैं और अलग कीमतों में बेच रहे हैं, उनको बड़ा गुस्सा आया। तो उन्होंने कुछ नियम भेजे उनको कि आप हमें पूछे बिना नहीं उगा सकते। रियायतों ने उनकी बात नहीं मानी, तो अंग्रेज़ वहाँ जाकर उनकी पूरी खेत की खेत वो जला देते थे। और इस तरीके से जितने दिन अफीम का व्यापार चला, भारत में किसान अनाज उगा नहीं पाए, उस वक्त वो केवल अफीम ही उगाते थे। तो बच्चों, सारांश में हम क्या समझ रहे हैं? चाहे England हो, चाहे America हो, चाहे इंडिया हो, मार्केट के डिमांड के ऊपर किसान और काश्तकार की ज़िंदगी बीतती है। इस सारांश को आप अच्छी तरह से समझ लो, आप इसको 4, 5, 6 बार अच्छी तरह से सुन लो और एग्जाम में जाके दनादन आंसर लिखो और किलो किलो नंबर लेके आओ। हमें बताना मत भूलना। इस बटन को दबा दो और हमारे सब्सक्राइबर बन जाओ।
K se Koshish.